नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। दोस्तों आज के न्यूज़पेपर में देख लीजिए, ये खबर है कि सक्षम युवाओं के साथ क्या बुरा हाल हो रखा है। देख लीजिए, उधार में कट रही है ज़िंदगी, फिर भी सक्षम है। ठीक है भाई, प्रदेश में पच्चीस हज़ार से अधिक सक्षम युवाओं का चार माह से अधिक का वेतन मानदेय नहीं मिला है। भाई पता तो सबको है, ठीक है, लेकिन समाधान कोई नहीं हो रहा है। यहाँ पर इन्होंने सारी बातें बताई हैं, गुणगान कर दिया भाई सक्षम युवा किस तरह से सेवाएं दे रहे हैं अपने, किस तरह से सर्वे में काम कर रहे हैं, या फिर कोई भी सरकारी स्कीम है उसका प्रचार कर रहे हैं। इस तरह की चीज़ें यहाँ पर इन्होंने बताई हैं। ज़्यादा लंबी वीडियो ना बना के मैं शॉर्ट में इसको करना चाहूँगा, मुख्य बात पर आते हैं। ठीक है, देखिए इस कॉलम में यहाँ पर ये जो जिला रोजगार अधिकारी हैं नरपेंद्र सांगवान जी फतेहाबाद से, इन्होंने क्या बोला है। सीएम साहब की अगुवाई में सरकार सक्षम युवाओं के मामले में बेहद संजीदा है। माना जाता है कि इस बार के बजट में 610 करोड़ रुपए का प्रावधान रखा गया है। जैसे ही बजट आएगा तत्काल सक्षम युवाओं की मानदेय संबंधी समस्या का समाधान हो जाएगा। भाई कितने संजीदा हैं तो सबको पता, अगर संजीदा होते संजीदा होते तो दोस्तों चार चार महीने इंतज़ार नहीं करना पड़ता। ठीक है, अब क्या बताएं इसके बारे में, अब बोला है तो चलो अच्छी बात है, उम्मीद है, उम्मीद ही कर सकते हैं। ठीक है, वैसे कई बार मैं सोचता हूँ सक्षम युवाओं की इतनी बड़ी बड़ी यूनियनें बनी हुई हैं, फिर भी पता नहीं वो लोग क्या कर रहे हैं, कहाँ पर आवाज़ उठा रहे हैं, किसी अधिकारी के पास जाकर इकट्ठा भी हुए हैं या नहीं हुए हैं। मैं तो कई बार कहता भी हूँ कि भाई जिस तरह से ट्विटर पर अभियान चलाते हैं बच्चे रोज़गार के लिए, भाई पच्चीस हज़ार युवा हैं मान लीजिए काम कर रहे हैं, तो कम से कम उन्होंने उनको तो इतना ज़्यादा बड़ा कुछ करने की ज़रूरत भी नहीं है, ज़्यादा बड़ा अभियान चलाने की। पच्चीस में से अगर बीस हज़ार पंद्रह हज़ार भी ट्वीट अगर सीएम हैंडल पर ट्विटर सीएम के ट्विटर हैंडल पर कर देंगे तो डायरेक्ट उन तक समस्या पहुंच जाएगी। पीछे भी खबर थी कि जींद ज़िले से कि उनका बजट बनाकर भेज दिया गया है तीन करोड़ का। अब उसका क्या हुआ क्या नहीं हुआ कुछ नहीं पता। असली बात तो ये है कि ज़िला जो अधिकारी है, ज़िला ऑफिस है, वो भी इतना ही कर सकते हैं कि अपने ज़िले का बजट बनाकर भेज सकते हैं। आगे से कब आएगा कब नहीं आएगा किसी के हाथ में नहीं है दोस्तों ये। ठीक है, ये तो सक्षम युवा हैं, इनका तो क्या है। ये मैं आपको एक और दिखा देता हूँ, ये देखिए, ये खबर है दो मार्च की। ठीक है, दो मार्च पंचकुला।
कई विभागों के कर्मचारियों को छः महीने से वेतन नहीं, ये देख लीजिए क्या हाल है। सर्व कर्मचारी संघ हरियाणा ने मुख्यमंत्री को पत्र लिखकर दर्जनों विभागों के कर्मचारियों के दो से लेकर छः माह तक बकाया वेतन पर कड़ी नाराजगी जताई। बताइए अब आप क्या सोच रहे हैं कि saksham yuva के लिए पहले बजट आएगा या फिर जो कर्मचारी यहाँ पर काम कर रहे हैं उनके लिए आएगा? भाई कुछ नहीं कह सकते, जब तक ये आवाज़ नहीं उठाओगे तब तक के चीज़ों का समाधान नहीं होगा। सीएम को लेटर लिखा जा सकता है, बिल्कुल लिखा जा सकता है, ठीक है। सीएम के ट्विटर हैंडल पर डायरेक्ट मैसेज किए जा सकते हैं, बिल्कुल किए जा सकते हैं। कम से कम वहाँ तक डायरेक्ट अपनी बात पहुँचाई जा सकती है। जितने भी saksham yuva हैं, उनकी यूनियन है, जो प्रधान है, मैं तो उनसे रिक्वेस्ट करूँगा कि इस तरह का एक बार ज़रूर अभियान चलाएं अपने दोस्तों के साथ, ज़रूर इसका समस्या का समाधान होगा और कोई ना कोई पुख्ता ही समाधान होने की उम्मीद आपको बंधेगी। इस तरह से तो दोस्तों हर बार आपके लिए बस क्या खबरों में बस आप बनकर रह जाते हो और समाधान कोई नहीं होता। पिछले तीन चार महीने से लगातार ये चीज़ें आ रही हैं और सबसे ज़्यादा मैसेज मेरे ख्याल से फरीदाबाद, हाँ फरीदाबाद यमुनानगर, यमुनानगर से बहुत ज़्यादा मैसेज आते हैं, चार चार पाँच पाँच महीने की, अक्टूबर से भी कुछ बच्चे तो ऐसे जो बोलते हैं अक्टूबर से हमारा कुछ भी नहीं आया अकाउंट में, ऐसा बुरा हाल है। अगर यहाँ पर इस तरह से मैसेज करने की बजाय आपस में हम लोगों को एक साथ होकर दोस्तों अपनी बात ऊपर तक पहुँचानी पड़ेगी, ठीक है। तो दोस्तों चलो, अगर बोला गया है फिर से हम उम्मीद ही कर सकते हैं। 610 करोड़ रुपए का प्रावधान है, अगर काम चल जाए तो। वैसे जितने युवा हर साल बढ़ते जा रहे हैं और फार्म भरते जा रहे हैं हर महीने, उस हिसाब से 610 करोड़ रुपए कोई मायने नहीं रखता है, ठीक है। फिर भी जब तक काम चले तो अच्छी बात है, ठीक है भाई। तो ये खबर थी। अगर आप भी चाहते हैं किसी भी प्रकार की लेटेस्ट अपडेट आपको समय पर मिलती रहे, saksham yojana से संबंधित है चाहे भर्तियों से संबंधित है, तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। और हाँ, समय पर आपको नोटिस मिल जाए इसके लिए बेल आइकन दोस्तों ज़रूर दबाएं, ठीक है। आज के लिए इतना ही, thank you very much.